Hello everyone, my name is Chandan Singh. Guys, word of the day का सीरीज है और आज का जो वर्ड है इसे हम कहते हैं sojourn. जी हाँ दोस्तों, sojourn. तो देखते हैं कि sojourn क्या है और कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे। गाइस, यहाँ जो आप देख रहे हैं, एक मिनट जी, ये जो आप देख रहे हैं sojourn, हम इसे प्रोनाउंस करेंगे। sojourn एक वर्ब की तरह भी यूज होता है और एक नाउन की तरह भी यूज होता है। sojourn का मतलब है थोड़े समय के लिए कहीं पर ठहरना, थोड़े दिन का निवास। यानी कि आप कहीं पर जाते हैं और कुछ समय के लिए जाते हैं, कहीं पर रुकते हैं, फिर वापस आ जाते हैं, तो कुछ समय के लिए जो रुकना है वो sojourn कहलाता है। तो आप एक नाउन की तरह भी ले सकते हैं और आप वर्ब की तरह करेंगे तो sojourn, सोजर्निंग, सोजर्न ऐसे करना पड़ेगा। तो चलिए इसके सिनोनिम्स देखते हैं गाइस। अगर अंग्रेजों की तरह देखें तो a sojourn is a short stay, एक शॉर्ट स्टे को हम sojourn कहते हैं, in a place that is not your home. आपका घर ऑफ कोर्स नहीं है, कहीं जाकर के होटल में रह लीजिए, कहीं पर रह लीजिए कुछ समय के लिए, वो sojourn है। A short period when a person stays in a particular place, कुछ समय के लिए किसी प्लेस पर आप रहते हैं, वो एक sojourn कहलाता है। सिनोनिम्स की बात करते हैं गाइस। सिनोनिम्स में आप स्टे कह सकते हैं, विजिट कह सकते हैं, स्टॉप कह सकते हैं, रेस्ट कह सकते हैं। तो मैं तो यही बोलूंगा कि आप इनका इस्तेमाल तो आप जानते ही हैं, आप sojourn का ही इस्तेमाल कीजिए। सिनोनिम्स तो बस मिलते जुलते होते हैं। अब इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं गाइस। चलिए गाइस, एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। यहाँ लिखा है कि I will have to sojourn in Mumbai, यानी कि मुझे मुंबई में कुछ समय के लिए रहना पड़ेगा ड्यूरिंग my auditions, यानी कि अपने ऑडिशंस के दौरान मुझे मुंबई में रहना पड़ेगा। तो यहाँ क्या है कि I will have to sojourn, तो यहाँ पर sojourn वर्ब की तरह यूज हुआ है, देख रहे हैं sojourn. एक है कि I am going back to my home, यहाँ टू होना चाहिए था, I am going back to my home but I really enjoyed this sojourn, यानी कि मैं अपने घर वापस तो जा रहा हूं लेकिन मैंने इस sojourn को वाकई एंजॉय किया। तो यहाँ पर ये sojourn क्या है, देख रहे हैं दिस sojourn है, तो यहाँ पर sojourn एक नाउन का काम कर रहा है, ठीक है जी। ऐसे दिस बॉय दिस गर्ल होता है ना, वैसे दिस sojourn, तो ये नाउन का काम कर रहा है। We had been planning this little sojourn for several months, यानी कि कई महीनों से हम इस छोटे से sojourn का प्लान बना रहे थे। sojourn अपने आप में छोटा स्टे होता है, फिर भी लिटिल लगा दिया है। तो यहाँ पर जो sojourn आप देख रहे हैं ये भी एक नाउन की तरह काम कर रहा है। तो आप अपने हिसाब से एग्जांपल्स बनाइएगा गाइस। आई होप कि आपके समझ में आ गया होगा। चलिए गाइस स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, आई होप कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.